कल बीएड वर्सेस डीएड मामले में मध्य प्रदेश jabalpur highcourt में बड़ी महत्वपूर्ण सुनवाई हुई थी, जो आप सभी ने देखी होगी। लेकिन उसमें हिंदी में सार मैं आपको एक बार समझा देता हूं। आपको पता होगा कि उसमें क्या क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्योंकि आप सभी ने वो मेरे चैनल पर लाइव सुनवाई देखी होगी। लेकिन सबसे पहले मैं बता दूं, जैसे ही सुनवाई शुरू होती है तो बीएड वाले वकील वहां पर खड़े होते हैं। वहां पर Patwalia sir senior advocate supreme court से थे, लेकिन वो अनुपस्थित होने के कारण उनके एओआर या जो असिस्टेंट है वो वहाँ पर उपस्थित हुए। उन्होंने ही वहाँ पर जवाब दाखिल किए और कुछ अपनी बातें कही। लेकिन सबसे पहले बीएड की तरफ से यही कहा गया कि सर जो पिटिशनर थे इस केस में उनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, तो ये जो याचिका है, पिटीशन है, जो इसको खारिज किया जाए, इसको स्वीकार नहीं किया जाए। तो इस पर जज जस्टिस शील नागू जी बोलते हैं कि क्या वास्तविक यह सही बात है? तो फिर इसी पर ज, सा, साथ ही साथ मीनाक्षी अरोड़ा जो आपके डीएलएड की तरफ से सीनियर एडवोकेट है, उन्होंने साफ कहा था कि कि सर यहाँ पर जो पिटिशनर की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर हज़ारों बच्चे हैं जिनके भविष्य का सवाल है, जो काफ़ी साल से, दो सालों से इस केस को लड़ रहे हैं। यहाँ पर ओनली पिटिशनर की बात ना होते हुए Subject to outcome की बात है। वहाँ पर हज़ारों बच्चों का सवाल है, उनके भविष्य का सवाल है, उनकी नौकरी का सवाल है, तो उन पर बात की जाए। तो फिर वहीं पर शील नागू जी थोड़ा नरमाई पेश करते हैं और उनके बात को समझते कि हाँ ये मैटर Subject to outcome के अंतर्गत है, तो फिर इसको एक बार देखा जाए। तो साथियों, पूरी खबर बताने से पहले मैं आपको कहूँगा कि नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लविश, आप देख रहे हो notification current job चैनल। जो इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करके रखें जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो साथियों, मैं बात करता हूं देरी ना करते हुए इस पूरे मामले की। तो इस मामले में क्या हुआ, तो बीएड वालों की तरफ से मैंने आपको बता दिया है कि सबसे पहले आती बस यही बात की गई, ज़्यादा कुछ ना कहा गया। लेकिन Subject to outcome की बात हुई, यानी कि जो आपको पता है आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को सुप्रीम कोर्ट से जो आदेश आया था जस्टिस सुधांशु धुलिया, जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बेंच से, तो वहाँ पर दस अप्रैल को सुनवाई हुई थी आपके मध्यप्रदेश हाईकोर्ट में। बस इसी की वजह से डिले हुआ था मामला कि जस्टिस शील नागू ने कहा था कि जो आपका order है वो वेबसाइट पर अपलोड नहीं होने की वजह से इस मामले को पंद्रह अप्रैल के लिस्टेड किया जाता है। लेकिन कल पंद्रह अप्रैल को, कल पंद्रह अप्रैल तक सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश था आठ अप्रैल का, वो वहाँ पर अपलोड हो चुका था। तो उसी को डीएलएड के वकील और बीएड के वकील बोलते हैं कि सर वो अपलोड हो चुका है, लेकिन बीएड के वकील कल ज़्यादा ना बोलते हुए तो डीएड के वकीलों के द्वारा ही कहा गया। मैं सबसे पहले बता दूं कि डीएड के तरफ से मनदीप कालरा जी एडवोकेट और विज्ञान साहा जी जो राजस्थान के इस टाइम गवर्नमेंट के डबल एजी बन चुके हैं वो थे, और मीनाक्षी अरोड़ा सुप्रीम कोर्ट से सीनियर एडवोकेट थी। तो वहीं बीएड की तरफ से पटवालिया सर थे और काफ़ी वकील थे, और डीएड की तरफ से जो आपने केस हैंडल किया था सबसे पहले रामेश्वर ठाकुर जी, वो वहाँ पर फिजिकल रूप से उपस्थित थे, और जो तीन वकील हैं वो वहाँ पर आपके वीसी के माध्यम से उपस्थित हुए थे। तो यही मैं बात कह रहा हूँ। तो उन्होंने जजमेंट के बारे में बताया, तो जस्टिस शील नागू जी और जस्टिस आपके एक अलग हैं, केसरवानी जी, उन्होंने क्या है साथ में ही दोनों ने आपके पीसी पर जजमेंट को पढ़ा। करीब सात मिनट अच्छे से बड़े महत्वपूर्ण तरीके से दोनों दोनों ने जजमेंट को पढ़ा कि क्या सुप्रीम कोर्ट जजमेंट निकल के आया है। और जजमेंट पढ़ने के बाद उन्होंने साथ ही बताया कि इस तरीके से जजमेंट है, इसमें 11 अगस्त 2023 से पहले प्रोस्पेक्टिव रूप से बिल्कुल तरीके से लागू किया गया है आदेश को 11 अगस्त 2023 से पहले, बट कंडीशन इसमें लगी हुई है कि इसमें Subject to outcome कोई भर्ती है यानी कोर्ट के अधीन है तो वो भर्ती हाई कोर्ट फैसला करेगा। उस पर आपको साफ साफ पता, आपने भी मैंने पहले आपको जजमेंट के बारे में बता दिया है। तो यही पूरा जजमेंट है। तो उन्होंने पूरी कंडीशन को साथ में पढ़ाया था, बट लगा के कहा था कि हाँ 11 अगस्त 2023 से पहले तो प्रोस्पेक्टिव है, लेकिन रेट्रोस्पेक्टिव भी लागू है क्योंकि उसमें कंडीशन लगी हुई है। और ब्रिज कोर्स के बारे में भी कहा था कि ब्रिज कोर्स ओनली 11 अगस्त 2023 से पहले चयनित अभ्यर्थी उन्हीं के लिए है, बट लेकिन एक साल में ही कराया जाएगा, लेकिन उनकी भर्ती कोई भी आपके हाई कोर्ट के अधीन नहीं होनी चाहिए। तो यही पूरा मामला था। तो Subject to outcome पे बात करी जा रही थी तो सीनियर एडवोकेट मीनाक्षी अरोड़ा जी ने मनदीप कालरा जी और विज्ञान शाह जी की तरफ से Subject to outcome पर बताया गया कि आपकी जो भर्ती है ये पूरी भर्ती पूरी Subject to outcome के अंतर्गत रखी गई थी, लेकिन जस्टिस शील नागू जी की थोड़ा समझ में आया नहीं कि भर्ती हकीकत में ही Subject to outcome के अंतर्गत है या नहीं। तो मनदीप कालरा जी बोलते हैं कि आपके 7 जुलाई 2022 के आपके खुद के फर्स्ट जजमेंट में, फर्स्ट order की कॉपी में आपके आपने इस भर्ती को Subject to outcome रखा गया है और उसमें अंतरिम राहत दी गई थी बीएड वालों को नियुक्ति प्रोसेस के लिए और भर्ती प्रोसेसिंग के लिए। तो थोड़ा समझे वो कि हाँ ये भर्ती हकीकत में Subject to outcome है। तो पूरा मामला इस तरीके से चल रहा था, लेकिन लास्ट में बात वही आती है कि इस, इसमें फिर जस्टिस शील नागू जी ने chart मांगा था, या एक मुझे chart चाहिए टेबल के रूम में व्यवस्थित रूप से हो, उसमें शॉर्ट तरीके से समझाया गया हो, चाहे वो आपके गवर्नमेंट लॉयर की तरफ से दिया जाए, चाहे फिर सीनियर एडवोकेट हो, चाहे कोई भी लोअर क्लर्क हो, या दोनों पक्षों की पार्टी मुझे दे सकती है, या फिर गवर्नमेंट आपके मध्य प्रदेश राज्य सरकार की गवर्नमेंट लॉयर है वो मुझे दे सकते हैं, कोई भी दे दो, बस मुझे तो बस एक टेबल चाहिए chart के रूम में जिसमें व्यवस्थित तरीके से जिनकी बीएड की नियुक्ति हुई है उनको पूरी तरीके से समझाया गया हो कि कब नियुक्ति हुई, कब विज्ञापन जारी हुआ, कब राजस्थान हाईकोर्ट से एनसीटी का गजट रद्द किया गया, रिटर्न एग्जाम फॉर्म रीओपन कब किए गए, पूरे व्यवस्थित तरीके से मुझे ए, मतलब एक chart के रूप में व्यवस्थित दिया जाए। तो उस पर सहमति बनती है। तो chart के बारे में कहा गया, तो वहीं आपके सीनियर एडवोकेट मीनाक्षी अरोड़ा जी बोलती हैं कि, कि इस पर तो सर मामला पहले से मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट में 8 अप्रैल 2024 से पहले ही इसमें एफिडेविट लगाकर पेश कर दिया गया। आप एक बार पेज नंबर 34 या 31 कुछ ऐसा ही है, आप उस एफिडेविट में देख सकते हो।
तो वहीं पर देखते हैं तो बोलते हैं नहीं नहीं मुझे तो व्यवस्थित तरीके से अच्छे तरीके से चाहिए। तो वहाँ पर उन्नीस तारीख तक मुझे ये chart पेश कर दिया जाए। लेकिन उन्नीस तारीख उन्नीस तारीख तक जैसे ही बात होती है तो कहीं बाईस आती है, फिर तेईस एक यहाँ पर विज्ञान शाह जी की तरफ से चौबीस तारीख ली जाती है। चौबीस अप्रैल को ये मामला सुनाया जाए और एक मामला के पे एक डेट फिक्स कर दी जाती है, जिसमें डेट आपको चौबीस अप्रैल को दो बज के पंद्रह मिनट पर ये केस पूरा सुनाया जाएगा। तो ये chart का मामला पूरा क्या है, तो एक बार आप, मैं पहले डेट बता दूं कि हाँ ये डेट लग चुकी है, आप देख सकते हो। पंद्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को ऑनरेबल श्री जस्टिस शील नागू की ऑनरेबल श्री जस्टिस अमरनाथ केसरवानी की बेंच में सुनवाई हुई थी। इसकी टेंटेटिव डेट ऑफ चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस दे दी गई है। आप देख सकते हो स्क्रीन पर चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को दो बज के पंद्रह मिनट पर इसकी सुनवाई आपकी शील नागू जी की बेंच में, स्पेशल बेंच में होगी उस दिन। तो हालांकि देखा जा रहा है कि मामला उसी दिन निपट सकता है और फैसला आने की पूरी संभावना है, और नहीं होता है तो एक सुनवाई और होने की संभावना रहेगी। लेकिन इस chart का क्या मामला है तो पूरी मैं बात बता दूं। इस chart में आप देखो तो ये chart क्या है, किस व्यवस्थित तरीके से बताया जाएगा, तो मैं इसी वीडियो में आपको बता देता हूं कि सबसे पहले 28 जुलाई 2018 को मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन राजपत्र, जिसमें 28 जुलाई 2018 जिसमें बीएड प्राथमिक शिक्षक के लिए मान्यता नोटिफिकेशन जारी किया गया था। फिर रिटर्न एग्जाम की जो विज्ञप्ति आई थी वो 6 जनवरी 2020 को with BEd as qualification for primary teacher इसके लिए आई थी। फिर एनसीटी का जो गेट था राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा वो 26 नवंबर 2021 को रद्द कर दिया गया था। तो वहीं फिर रिटर्न एग्जाम की फॉर्म की रीओपन जो तिथि थी वो चौदह चौदह दिसंबर 2021 with BEd as qualification for primary teacher, यानी फॉर्म रीओपन हुए थे चौदह दिसंबर 2021 और 26 नवंबर 2021 को एनसीटी का गजट नोटिफिकेशन रद्द कर दिया गया था। मेरी डेट में कोई दिक्कत हो तो आप साइट पर जाकर देख लीजिएगा, वो भूल चूक हो सकती है। तो वहीं आपको बात करूं, उसके बाद रीओपन हुए थे। रीओपन के बाद एग्जाम कंडक्ट कराया गया था पाँच मार्च 2022 से 26 मार्च 2022 तक। तो उसके बाद interim order for subject to outcome justice Sheel Nagu ji की बेंच में सात जुलाई 2022 को रखा गया था, जिस भर्ती को पूरा Subject to outcome रख दिया गया है। आप देख सकते हो उस एग्जाम कंडक्ट पहले हो चुका है, उसके बाद Subject to outcome रखा गया, उसके बाद रिजल्ट आया था। तो ये भर्ती पूरी Subject to outcome के अंतर्गत आती है, क्योंकि रिजल्ट से पहले ही Subject to outcome भर्ती हो चुकी थी। तो मामला पूरा गड़बड़ है और वहाँ पर बीएड की नियुक्ति जाने की पूरी संभावना है। तो देखना होगा कि आगे सुनवाई में क्या होगा। लेकिन एक बार और बता दूं, रिटर्न एग्जाम जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था वो 8 अगस्त 2022 को हुआ था और Subject to outcome भर्ती थी 7 जुलाई 2022 और रिवाइज रिजल्ट था 30 सितंबर 2022 को। फर्स्ट काउंसलिंग की जो एडवर्टाइजमेंट जारी हुआ था वो 19 अक्टूबर 2022 को हुआ था। First counselling final appointment order हुआ था 30 मार्च 2023 को। सेकंड काउंसलिंग एडवर्टाइजमेंट 3 मई 2023 और second counselling final appointment order 10 अगस्त 2023 को हुआ था। आपको पता है 11 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट से फाइनल जजमेंट आया था। उससे पहले 10 अगस्त 2023 को ही सरकार के द्वारा जल्दबाजी में सेकंड काउंसलिंग का अपॉइंटमेंट order जारी कर दिया गया, लेकिन 11 अगस्त 2023 के बाद काफ़ी बच्चों ने अपने स्कूलों में ज्वाइनिंग ली थी। तो सेकंड काउंसलिंग की जो वेटिंग अपॉइंटमेंट थी वो 11 नवंबर 2023 को आई थी और सुप्रीम कोर्ट देवेश शर्मा का जजमेंट order है वो आपको पता है ग्यारह अगस्त 2023 को आया। और mp गवर्नमेंट की जो मिसकेलेनियस एप्लीकेशन थी एम ए order, वो आठ अप्रैल 2024 को आया है। तो पूरा डाटा, पूरा chart इस प्रकार से वहाँ पेश किया जाएगा, वो मैं अपने तरीके से बता रहा हूँ। और वकील यानी लॉयर, जो विद्वान वकील हैं, वो किस प्रकार से पेश करेंगे वो अलग बात है, लेकिन थोड़ा थोड़ा शॉर्ट रूम में मैंने बताया है कि किस स्थिति को किस प्रकार से एडवर्टाइजमेंट आया, किस प्रकार नियुक्ति हुई और किस प्रकार फाइनल Subject to outcome रखा गया। आप सभी को पता है इक्कीस हज़ार नौ सौ बासठ जो टोटल ज्वाइनिंग हुई है उसमें से बीएड वालों की नियुक्ति ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी है, यानी ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी बच्चे बाहर होने की पूरी संभावना है। और जो 11 अगस्त 2023 को जजमेंट आया था उस, उसके बाद दो सौ चौरासी यानी कि टू एट्टी फोर बच्चों की प्रतीक्षा सूची यानी वेटिंग लिस्ट में दोबारा से ज्वाइनिंग दी गई है। तो दो सौ चौरासी बच्चे तो बिल्कुल बाहर हैं ही ग्यारह अगस्त 2023 के बाद से, लेकिन इक्कीस हज़ार नौ सौ बासठ में से ग्यारह हज़ार जो पाँच सौ तेईस जो बच्चे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी जो बच्चे हैं आपके बीएड वालों की ज्वाइनिंग हुई है, तो Subject to outcome के अंतर्गत बाहर होने की पूरी संभावना है। देखना होगा कि ये मामला किस पक्ष जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा मजबूत पक्ष डीएलएड का है, डीएड का, उनकी जीत होने की संभावना है। बस देरी के कारण और उन पे डेट पर डेट मिलने के कारण मामला थोड़ा लेट हो रहा है, लेकिन subject to outcome supreme court के आदेश के आदेश के खिलाफ हाई कोर्ट नहीं जा सकता, उनके हाथ बंधे होते हैं, तो उन्हीं के आधार पर इसको एज it is लागू करना होगा। बस लेकिन सील नागू जी बस ये देखना चाह रहे हैं कि कोई भी डेट में परिवर्तन ना हो, एक एक तथ्य को, एक एक पॉइंट को मजबूती से देखते हुए और एक फैक्ट फैसला लेने में विचार कर रहे हैं, इसलिए मामला थोड़ा देरी से चल रहा है। तो साथियों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर करना। जय हिंद, जय भारत।